नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे घर बैठे बैठे कैसे आप ऑनलाइन सब्जी मंगवा सकते हैं। Kovid-19 के माहौल में सरकार ने सभी लोगों से जरूरत पड़ने पर ही घर से बाहर निकलने की अपील की है, जिसके कारण ही एक बड़ी संख्या में लोग सिर्फ सब्जी और फल खरीदने के लिए ही घर से बाहर निकलते हैं। लेकिन अब सरकार ने इन लोगों के लिए भी सहूलियत प्रदान की है, जिसके तहत अब ऑनलाइन ताजी और सस्ती सब्जियों को बेचा जा रहा है। यानी कि अब आप भी आसानी से घर बैठे बैठे ऑनलाइन ताजी और सस्ती सब्जियों को अपने घर मंगवा सकते हैं। बिहार राज्य सब्जी प्रसंस्करण एवं विपणन Federation Limited ने हाल ही में अमेजॉन Flipkart की तर्ज पर पटना में ऑनलाइन ताजी सब्जी पहुंचाने की सुविधा शुरू की है, जिसकी शुरुआत पहले से हो चुकी है। पहले दिन हुई कमाई की बात करें तो पटना में 400 से अधिक लोगों को सस्ती और ताजी बिहारी तरकारी पैकेट में डिलीवर की गई। पश्चिम चंपारण में भी करीब 200 ऑर्डर पहले दिन डिलीवर किए गए। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि बिहार राज्य सब्जी प्रसंस्करण एवं वितरण योजना के तहत ई कॉमर्स सब्जी के अपने व्यवसाय का शुभारंभ गुरुवार को ही कर दिया गया था, जिसके बाद कोई भी व्यक्ति अब आसानी से tarkari mart dot I N पर जाकर सब्जियों का ऑर्डर दे सकता है। सहकारिता सचिव वंदना प्रेयसी ने इस बात को लेकर अपना बयान हाल ही में जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि इसका उद्देश्य सब्जी उत्पादकता कृषकों को उनकी सब्जियों का उचित मूल्य दिलवाना और लोगों को सब्जियों का उचित भाव पर उपलब्ध करवाना है। हालांकि ध्यान रहे, अगर आप इस वेबसाइट पर जाकर के सब्जी मंगवाते हैं तो आपको कम से कम ढाई सौ रुपए की सब्जी मंगवानी पड़ेगी, जिसके बाद आपकी सब्जी बिना किसी डिलीवरी चार्ज के आपके घर पहुंचा दी जाएगी। लेकिन अगर आप अपनी सब्जी ढाई सौ रुपए से कम में मंगवाते हैं तो आपको तीस रुपए का डिलीवरी चार्ज देना होगा। वेजकोमान पटना के प्रबंध कार्यपालक पदाधिकारी सुभाष कुमार ने बताया है कि इस वेबसाइट पर सब्जी कितनी भी मात्रा में ऑनलाइन बुक की जा सकती है। ग्राहक को होम डिलीवरी एजेंट को प्रति डिलीवरी मात्र तीस रुपए देने होंगे। यदि सब्जी के ऑर्डर का मूल्य ढाई सौ या उससे अधिक है तो ग्राहक से इस शुल्क को नहीं लिया जाएगा। Kovid-19 के इस माहौल में सब्जियों के पैकेट भेजते समय ग्राहक के मोबाइल पर एक कोड भेजा जा रहा है। ग्राहक को वो कोड डिलीवरी एजेंट को बताना पड़ता है ताकि वो पैकेट का मिलान कर सके। सब्जी उत्पाद अच्छी स्थिति में नहीं है तो डिलीवरी लेने से मना कर शिकायत भी की जा सकती है। बिहार राज्य सब्जी प्रसंस्करण एवं विपणन Federation Limited ने लोगों को सस्ती सब्जी उपलब्ध कराने के लिए रोजाना गायघाट और राजेंद्र नगर की सब्जी मंडी का सर्वे करवाने की प्रक्रिया शुरू की है, जहां जो भाव होता है उसे कम भाव में मिलता है तो सब्जी उत्पादकों की प्राथमिकता समिति को सूचना दे दी जाती है। Kovid-19 के इस माहौल में साथ ही साथ किसानों की लगातार बदहाल हो रही व्यवस्था को देखते हुए सरकार का यह कदम किसानों के लिए तो फायदेमंद है ही, साथ ही साथ Kovid-19 के इस माहौल में सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन करने में भी बेहद कारगर साबित होगी, जिसके तहत जो लोग शाम को घर से बाहर सब्जी लेने के लिए ही निकलते हैं उन्हें अब सब्जी लेने के लिए नहीं निकलना पड़ेगा। हालांकि अब कम दाम में सस्ती और ताजी सब्जी उन्हें घर बैठे बैठे ऑनलाइन डिलीवर कर दी जाएगी। इस प्रक्रिया से सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन तो होगा ही, साथ ही साथ किसानों को भी अपनी सब्जी बेचने के लिए नया बाजार मिल जाएगा, जिससे उनकी आमदनी दोगुनी होगी और साथ ही साथ आने वाले समय में और ज्यादा किसान खेती की तरफ आकर्षित होंगे। कई महीनों से चले आ रहे कृषि कानून के विरोध के बीच बिहार सरकार की यह पहल बेहद ही सराहनीय बताई जा रही है। किसानों के हित में बिहार सरकार के इस कदम से किसानों को सरकार पर भरोसा यकीनन एक बार फिर से होने लगा है। आज के इस वीडियो में बस इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।